हाय दोस्तों, जैसे कि आप ये देख सकते हो हमारी जो P.O.P Ceiling है इसे हम अच्छे से वॉल पुट्टी और फिर तीन अलग अलग कलर शेड में करके एक फिनिशिंग के साथ अच्छा सा लुक देने वाले हैं। तो इस video में हम वही दिखाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जो अभी हमने पहले दिखाया उसको फिनिशिंग करके कितने अच्छे से आप ये वाला लुक हमने दिया है। तो ये पूरा video इसी के बारे में होगा कि स्टार्टिंग से लेके एंड तक कैसे किया है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें यूज़ करना पड़ेगा इसके अंदर जो हमारी जो नॉर्मल P.O.P वाली डिज़ाइन थी उसके ऊपर हमें वॉल पुट्टी यूज़ करके अच्छे से फिनिशिंग करना पड़ेगा। इसके लिए आप एक्रेलिक वॉल पुट्टी या फिर जेके वॉल पुट्टी यूज़ करके दो कोट में अच्छे से सैंडिंग वगैरह करके फिनिशिंग कर सकते हैं। उसके बाद हमारा जो आपने आगे देखा वैसे जो रेडिश पिंक कलर था उसका ये कलर है, इसे कैसे बनाना है वो भी हम आपको डिटेल में दिखाएंगे तो आपको एक बार समझ आ जाएगा। ये बनाने के लिए आपने जो एशियन पेंट कंपनी का रॉयल लग्जरी कलर यूज़ किया है और इसका शेड कोड नंबर है ट्रिपल नाइन टू करके जो इसका कोड है वो है। आप चाहे तो दुकान पे या एशियन पेंट के है वहाँ पे जाके कोड बोल के ये वाला कलर खरीद सकते हो, आपको पसंद आ रहा है तो। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने कर दिया और इसके अंदर एक लीटर के अंदर हम तीन सौ एम एल जितना पानी डालेंगे ताकि हमारा जो ब्रश और रोलर है काफ़ी अच्छे से पड़े और हमारे थिकनेस के साथ हमें एक अच्छा सा कवरेज और फिनिशिंग दे। तो दोस्तों आपने देखा वैसे हमने डब्बे को साफ़ करके जो हमारा कलर निकालने के लिए बाल्टी लिया उसके अंदर हम कर देंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारा कलर को एक थिकनेस के साथ कलर और अभी जो हमने पानी डाला है दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसे घर पे भी ऐसा करके कहीं वॉल वगैरह पे फिर अप्लाई कर सकते हैं, आपको आइडिया लगे इसलिए हमने सिर्फ ये डिटेल video बनाई थी ताकि आपको भी आइडिया लगे। हमारा टॉपिक तो था दोस्तों हमें डिज़ाइन पे कलर करवाना है और पूरा डिटेल दिखाना है, इसलिए पर ही आपको बेसिक आइडिया लगे कि हम घर पे करते हैं तो कैसे पानी वगैरह डालते हैं, वो सब के लिए हमने ये पूरा video लिया है। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि जो सीलिंग पे कैसे वर्क करते हैं। तो उसके लिए दोस्तों हमने रोलर यूज़ किया है, फोर इंच का रोलर यूज़ किया है और उसको आप देख सकते हो हमने फर्स्ट कोट डायरेक्ट ऐसे ही अप्लाई करना है और अंदर की जो बॉर्डर है उसको भी हमने पिंक कलर किया है, जो अभी हम हाथ से पकड़ के खड़े हैं वहाँ पे अंदर की बॉर्डर है। जैसे कि अभी हमने आपको जो करके दिखाई है वो ऐसे करके हमने पूरे में इसका जो पिंक कलर है बीच वाले कॉलम में पिंक किया है और वाइट देख सकते हो हमने पहले से वाइट कर लिया है, उसका मैं video नहीं उतार सका हूँ। तो आपको आइडिया लग चुका होगा किस तरह से हमें करना है। ये अभी जैसे करे वैसे का वैसे हमें पूरा कवर करना है और काफ़ी अच्छे से करना है। इसके बाद हमें तुरंत रोलर घुमाना है। रोलर इसलिए घुमाना है दोस्तों कि ब्रश की लाइन वगैरह दिखे नहीं और हमारा फिनिशिंग हो। ये तो दोस्तों हम जो हमारा पट्टा है हमें पता है कि ये चार बाई चार का अंदाजे से हम लगाते हैं, उसके लिए पहले ब्रश से लगाते हैं और उसके बाद रोलर घुमाते हैं तो आके हमारा अच्छे से फिनिशिंग आए। तो अभी हम रोलर से घुमाना वो दिखाएंगे आगे। पहले हम थोड़ा ये कवर कर लेते हैं ताकि हमारा रोलर भी है वो अच्छे से घूम सके।
दोस्तों ब्रश भी अलग अलग कई तरह के आता है। सिंगल वायर ब्रश होता है, डबल कोटिंग ब्रश होता है, फिनिशिंग वाला ब्रश होता है या फिर नॉर्मल होता है। तो दोस्तों ये ऐसे ही जो फिनिशिंग वाले काम है उसके लिए आप फिनिशिंग वाला ब्रश यूज़ करो तो काफ़ी अच्छा रहता है और फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छा रहता है। आप देख सकते हो वैसे ये फिनिशिंग वाला ब्रश थोड़ा मोटा आता है पर उसके अंदर कलर का जो शेड है एकदम फिनिशिंग और शाइनिंग वाला लगता है। तो आप अभी हमने वही ब्रश यूज़ करें, आपको आइडिया लगे वैसे। तो दोस्तों हमारा ऐसा ही लगाना है और उसके बाद हमने जो कलर किया था वो भी आपको आइडिया लग चुका है, वैसे करना है। और ये हमारा फाइनल लुक है। दोस्तों एक और बात, ये हमने जो ब्राउन पट्टे बना रहे थे वो नाइट का समय था, इसलिए हमने उतार शूटिंग नहीं कर पाए, तो हमें माफ़ करना। पर ये फिनिशिंग हमारा लुक है। ये लुक आपको पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों मिलते हैं अगले video में।